आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसी हॉरर मूवी जो पूरे टेरर और ब्रूटैलिटी से भरी है, wrong turn six last resort. ये मूवी एक पुरानी कैनिबलास्टिक फैमिली के डार्क सीक्रेट्स को एक्सप्लोर करती है, जिसमें इंसानी जानों की कोई भी वैल्यू नहीं है। इस फिल्म में हम देखते हैं कैसे एक आदमी अपने परिवार और अपनी मॉरलिटी के बीच फंस जाता है और इस चक्कर में उसके दोस्तों का क्या होता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं इस थ्रिलिंग और टेरिफाइंग जर्नी को। मूवी की शुरुआत होती है डैनी के साथ, जो अपनी लाइफ से काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड है। उसे एक दिन पता चलता है कि उसके नाम एक पुरानी प्रॉपर्टी लिखी गई है जो उसकी फैमिली से जुड़ी है। अपने दोस्तों के साथ डैनी हार्पर्स फेरी जाता है, जहां उसे एक बड़ा रिजॉर्ट मिलता है, हॉप स्प्रिंग्स। ये रिजॉर्ट एक पुरानी क्रिपी बिल्डिंग होती है और यहाँ उसका स्वागत होता है जैक्सन और सैली नाम के केयरटेकर्स से। जब डैनी और उसके दोस्तों को ये जगह थोड़ा अजीब लगने लगती है, जैक्सन और सैली उन्हें ये बताते हैं कि ये डैनी का परिवार एक एंशियंट और रिस्पेक्टेड फैमिली से था, जो जनरेशन्स ये जगह संभालती आ रही हैं। यहाँ डैनी को लगता है कि उसकी लाइफ फाइनली ठीक हो रही है, क्योंकि ये रिजॉर्ट काफ़ी वैल्यूएबल प्रॉपर्टी है और उसे लगता है कि अब वो रिच हो जाएगा। लेकिन धीरे धीरे जैक्सन और सैली डैनी को उसके परिवार के डार्क लीगेसी के बारे में बताने लगते हैं। डैनी को रियलाइज़ होता है कि उसका परिवार एक ऐसे कैनिबल क्लैन से बिलोंग करता था जो इंसान का शिकार करता था और उन्हें खाता था। जैक्सन और सैली इंसिस्ट करते हैं कि अब डैनी का टाइम आ गया है अपने एंसेस्टर्स के काम को आगे बढ़ाने का। जितना डैनी अपनी फैमिली के बारे में जानने लगता है, उतनी ही चीज़ें क्रिपी और डेंजरस होने लगती हैं। उसके दोस्तों को एक एक करके मार दिया जाता है। सबसे पहले काम पे लगते हैं सीरीज़ के पुराने मॉन्स्टर्स थ्री फिंगर, सॉटूथ और वन आई। ये कैनिबल्स डैनी के दोस्तों को शिकार बनाकर ब्रुटैलिटी से मारना शुरू करते हैं। हर डेथ और ज़्यादा वॉयलेंट और डिस्टर्बिंग हो जाती है। इस बीच डैनी का दिमाग कंफ्यूज होने लगता है, क्योंकि एक तरफ उसके दोस्तों की मौत हो रही है और दूसरी तरफ उसके अंदर अपने परिवार के लिए एक अट्रैक्शन बढ़ रहा है। जैक्सन और सैली उसे लगातार प्रेशराइज करते हैं कि वो अपने परिवार के फुटस्टेप्स को फॉलो करे। क्लाइमेक्स में सबसे बड़ा ट्विस्ट तब आता है जब डैनी को चूज़ करना पड़ता है अपने परिवार और अपने दोस्तों के बीच। एक तरफ उसके कैनिबल परिवार है जिसे उसकी नई पहचान जुड़ती है, लेकिन डैनी के अंदर का कॉन्फ्लिक्ट उसे और ज़्यादा वल्नरेबल बना देता है। अल्टीमेटली डैनी डिसाइड करता है कि वो अपने परिवार का हिस्सा बनेगा और उसके दोस्तों की बलि देना ठीक समझेगा। एंडिंग सीन में हम देखते हैं कि डैनी अपनी पुरानी लाइफ को छोड़कर अपनी फैमिली का वायलेंट लेगेसी अपनाने के लिए तैयार हो जाता है। मूवी की एंडिंग एक डार्क और अनसेटलिंग नोट पर होती है।
हॉप स्प्रिंग्स रिजॉर्ट अब ऑफिशियली डैनी के कंट्रोल में आ जाता है और जैक्सन और सैली के साथ मिलकर वो अपने परिवार का गंदा काम आगे बढ़ाने का डिसीजन लेता है। एक फाइनल शॉट में हम देखते हैं डैनी को अपनी फैमिली की तरह बनने का फुल ट्रांसफॉर्मेशन करते हुए। वो अब अपने दोस्तों के डेथ का गिल्ट फील नहीं करता, बल्कि अपने एंसेस्टर्स के वॉयलेंट लेगेसी को पूरी तरह से अपना लेता है। Wrong turn six last resort एक ऐसी मूवी है जिसमें एक डार्क और ब्रूटल फैमिली को एक्सप्लोर किया गया है, जहां इंसानी ज़िंदगी की कोई वैल्यू नहीं है। ये फिल्म आपको डराने के साथ साथ डिस्टर्ब भी करेगी, क्योंकि इसमें एक इंसान का अपनी मॉरलिटी और फैमिली के डार्क सीक्रेट्स के बीच फंस जाना दिखाया गया है। अगर आपको ब्रूटल slasher फिल्म्स पसंद है तो ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि ये wrong turn series का एक और एक्सट्रीम और टेरिफाइंग चैप्टर है।